Types of observation. Observation without intervention and observation with intervention. आप सिर्फ देख रहे हैं या उसमें कोई तब्दीली भी ला रहे हैं। Observation without intervention naturalistic observation कहलाती है, यानी फितरी माहौल में किसी चीज़ का जायज़ा, मुआयना और उसको तज्ज़िया किया जा रहा है। तो तज्ज़िए से पहले तो आप उसको सिर्फ देखते हैं, अपनी नज़र से ऑब्ज़र्व करते हैं, इसमें कोई इंटरफेरेंस ऑब्जर्वर की नहीं होती। वो नैरेटिव रिकॉर्ड्स भी ले सकता है, यानी जो लोग बोल रहे हैं उसको उसी तरह रिकॉर्ड कर लें। फील्ड नोट्स भी ले सकते हैं कि क्या हो रहा था। ऑडियो और वीडियो इक्विपमेंट भी यूज़ कर सकते हैं, या वो इन सब स्ट्रेटजीज़ को मिला जुला के भी यूज़ कर सकते हैं कि नोट्स भी ले लें, रिकॉर्ड भी कर लें, उसकी डायरी भी बना लें, उसकी पिक्चर्स भी ले लें, उसकी वीडियो भी बना लें। ऑब्जर्वेशन में जब इंटरवेंशन होती है तो असल में ट्रूली क्वालिटेटिव में ऑब्जर्वेशन यूज़ होती है, लेकिन लैब में भी कभी होती है। इसलिए लेबॉर्ट्री में कई दफ़ा एक सिचुएशन क्रिएट करके कंडीशन जो उसमें आके बैठता है आपका पार्टिसिपेंट, जिसे सब्जेक्ट कहते हैं कई दफ़ा, तो आप उसे सिर्फ ऑब्ज़र्व करते हैं कि उसने क्या बिहेव किया या उसकी दिल की धड़कन कैसे तेज़ हुई या वो अपने मसल्स को कैसे रिलैक्स कर रहा है, तो आप ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। तो ये ऐसी सिचुएशन होती है जो फ्रीक्वेंटली वैसे नहीं हो रही होती, ठीक। तो आपने जो वेरिएबल है वहाँ, वो हीट है या नॉइज़ है या कोई दवाई है या कुछ भी है, आपने उसका उसके बिहेवियर पे जो असर हो रहा है उसको नोट करना है। और इसमें ये होता है कि ऐसी सिचुएशन जो आम तौर पे आप जहाँ जा के नहीं देख सकते, तो उसको आप लेबॉर्ट्री में क्रिएट करते हैं और फिर वहाँ पे ऑब्जर्व कर लेते हैं। तो ये इसका एक फ़ायदा है विद इंटरवेंशन वाली ऑब्जर्वेशन का। एक और जो बड़ी मशहूर है, जो सोशियोलॉजी में और सोशल साइकोलॉजी में बहुत इस्तेमाल होती है, तो क्रॉस कल्चरल में भी होती है, पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। आप किसी कल्चर का, किसी सिचुएशन का, किसी इदारे का, किसी माहौल का जिसे स्टडी करना है उसका हिस्सा बन जाता है। मसलन आपने किसी इदारे को स्टडी करना है, आप वहाँ दाखिला ले लेते हैं। आपने किसी इदारे का, दफ्तर का कल्चर देखना है, आप वहाँ पे वक्ती तौर पे एक नौकरी करने का या मेहमान बनने का कोई तरीका ढूंढते हैं। आपने किसी घर का माहौल देखना है तो आप वहाँ हिस्सा ले लेते हैं, मेहमान बन जाते हैं, हमसाए बन जाते हैं। ऐसे स्टडीज़ की जाती हैं और बाद में बताया जाता है कि असल में हम इसमें इसलिए भी थे कि हम रिसर्च करें। ये किसी सिचुएशन में एक्टिव रोल अदा करता है, बाकी भी स्टूडेंट है, वो भी स्टूडेंट है, लेकिन वो साथ ही ऑब्जर्वर भी है और रिसर्चर भी है। इसमें स्ट्रक्चर्ड भी होती है कि आपने कोई सिचुएशन बना दी, उसको इनिशिएट कर दिया। और फील्ड स्टडीज़ में भी ये पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन होती है कि आपने किसी ट्रिप का हिस्सा बने हैं या किसी ग्रुप एक्सरसाइज का हिस्सा बने हैं और आपने उसको ऑब्जर्व भी किया।
हम Types of Observation की बात कर रहे थे, तो उसी को आगे बढ़ाते हुए, कंटिन्यू करते हुए एक चीज़ होती है जिसे अनऑब्ट्रूसिव मेजर्स ऑफ बिहेवियर कहते हैं, जिसमें आप जो ऑब्जर्वर है उसका वहाँ होना भी कई दफ़ा ज़रूरी नहीं होता, वो कैमरे की या लोगों की किसी तरह गुफ्तगू को रिकॉर्ड करके भी इस्तेमाल करते हैं, जिसमें जिन्हें ऑब्ज़र्व किया जा रहा है उन्हें पता नहीं चलता कि कोई हमें ऑब्ज़र्व कर रहा है, जैसे सीसीटीवी कैमरा फॉर एग्जांपल। इसमें आर्काइवल डेटा भी इस्तेमाल होता है और फिज़िकल ट्रेस भी। आर्काइवल डेटा जो है वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डेटा को कहते हैं, जैसे रिकॉर्ड्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, अखबार के तराशे हैं, अखबार की ख़बरें हैं, लिटरेचर है, पोएम्स या किसी भी किस्म का तारीख़ी लिटरेचर है या इंग्लिश का लिटरेचर है, उर्दू का लिटरेचर है, साइंस या पॉलिटिक्स का लिटरेचर है, न्यूज़पेपर के आइटम्स, फोटोग्राफ्स, मूवीज़, डॉक्यूमेंट्रीज, लोगों की ज़िंदगी की बायोग्राफीज़, ऑटोबायोग्राफीज़ जो उन्होंने खुद लिखी हों, ये सब आर्काइवल डेटा के तौर पे जाना जाता है। ये ऑलरेडी मौजूद होता है, जाके किसी से आपने इंटरव्यू नहीं करना, सवाल नहीं देने, उसके एनालिसिस से बहुत ज़्यादा रिसर्च होती है इकनॉमिक्स में भी और बाकी सोशल साइंसेज में और इवन साइंस में भी। फिज़िकल ट्रेसेस का मतलब होता है जो चीज़ बची हुई हो, रिमेन्स, बॉडी के रिमेन्स, रेमिनेंट्स किसी बिल्डिंग के या किसी खाने की बची हुई चीज़, फ्रेगमेंट्स उसके कुछ टुकड़े, ऑब्जेक्ट्स या ऐसी चीज़ें जो किसी पुराने ज़माने से ताल्लुक़ रखती हों, गुज़रे हुए बिहेवियर को दिखा रही हों, कोई चला गया है और उसकी कोई की हुई चीज़, हरकत आपके पास है, तो ये एविडेंस के तौर पे होती है, इसको फिज़िकल ट्रेसेस कहते हैं। फिज़िकल ट्रेसेस जो हैं वो दो तरह के होते हैं, एक यूज़ के ट्रेस और एक प्रोडक्ट के ट्रेस। इनको हम कहते हैं कि ये अनऑब्ट्रूसिव हैं, किसी को पता नहीं चल रहा कि आप उसकी इस चीज़ को एनालाइज कर रहे हैं। कंटेंट एनालिसिस होते हैं, आर्काइवल रिसर्च में यूज़ होते हैं कि आप मसलन डायरी एक है, उसमें कुछ लिखा है या दफ्तर का सर्कुलर है, वो आपके सामने मौजूद है, उसको आप कंटेंट को एनालाइज करते हैं, इसमें हुक्म कितना है, इसमें जुमला कैसे शुरू हुआ है, ख़त्म कैसे हुआ है, बात कितने पैराग्राफ में है, इस सब के कंटेंट एनालिसिस जो है उसको भी एक अनऑब्ट्रूसिव मेजर कहा जाता है ऑब्जर्वेशन का, कि जिसकी की जा रही है वो उससे आगाह नहीं।